नमस्कार बहुत स्वागत है आपका DSG News देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ देवाशीश कुमार चार दिन के अंदर विहार सरकार के दो मंत्रियों का निधन हो गया है जो हम आपको बता दे दोनों कोरोना से संक्रमित हो चुके थे इस बीच बिहार में विधान सबा का चुनाव हो रहा है लेकिन क्या आपको पता इस चुनाव में कोरोना को लेकर कोई भी साथानी बरती नहीं जा रही है चुनाव आयोग ने इसका पालन करने के लिए बोला था लेकिन खुद नेता इस गाइडलाइन का धज्या उडाते नजरा रहे है ऐसे में वोटरों को खुद साब्धान रहने की बहुत जाद जरूरत है क्योंकि बिहार में कोरोना का खत्रा भले ही चुनावी शोर में दबा हो लेकिन खत्रा अभी तक टला नहीं है कोरोना संक्रमित कपिल देव कामत का निधन हो गया है हम आपको बता दे कि कोरोना से बिहार सरकार के पंचायती राज्यमंत्री कपिल देव कामत का निधन हो गया है मदुबनी के रहने वाले कपिल देव कामत विधायक थे उनके निधन पर सियम नितीश कुमार ने भी सूख जताया है कई दिनों से कपिल देव कामत की स्थिती बिलकुल नाजिक बनी हुई थी कोरोना संक्रमित होने के बाद उनको पटना एम्स में भरती कराया गया था उन्हें पहले से ही किड्नी की परिशानी थी उन्हें वेंटिलेटर पर भी रखा गया था ब्लड प्रेशर भी कम हो चुका था कामत की हालत पर डॉक्टर लगातार नजर बनाये हुए थे लेकिन देर रात उनका निधन हो गया यानि कि इस कोरोना के संकट में बिहार में सरकार के दो मंत्रियों का निधन हो चुका है अब ऐसे में जो तस्वीर हम आपको बताने जा रहे हैं वो है कि अभी नामंकन की प्रक्रिया तमाम विधात सभा के तमाम परतियाशियों के बीच चल रही है लेकिन जिस तरह से खुद विधायक मंत्री और खासकर के जो प्रतियाशी बनाए गए हैं उनके तरफ से ही कोरोना को लेकर पूरी तरह से लोगडाउन या फिर यूँ कहें कि कोरोना नियम और साथी साथ चुनावायोग ने जो नियम जारी कर रखा था उसकी पूरी तरह से नेता मंत्री विधायक और प्रतियाशी धज्या उड़ाते नजरा रहे हैं ऐसे में हम आपको बता दे जुतने दर्शक हमारे हैं आप जब वोट डालने जाए तो आपको कोरोना का पालन करना बहुत जादा जरूरी है स्कत्रे को देखते हुए आपको तवाम गाइडलाइन का पालन करना बहुत जादा जरूरी है ऐसे में हम आपसे यह भी अपील करना चाहेंगे कि जब भी आप वोट देने जाए तो तमाम जो भी नियम बनाए गया है उसका पालन जरूर करें ताजा वीडियो देखने के लिए आप बने लिए देश्जी न लॉक्स मजबूती की मिसाल कायम करने वाले स्टील पाइप्स सर्वश्रेष्ट गुणवत्ता से भरपूर शटरलैथ और अटूट इंटर्नल लॉक्स आईए इन्हें मिलाकर निर्मान करते हैं एक उजवल भारत का क्योंकि बात भारत की मजबूत भविश्य की है अबात भारत की मिलाकर पाम इंटर्नल साथ वह एक भार्वर शटर्नल लॉक्स आईए ड्सक्ता स्वश्रेश की है